स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Education Jagat पे। दोस्तों, कल stet 2019 मेरिट आंदोलन के दौरान stet अभ्यर्थियों के साथ क्या हुआ, आइए उसको विस्तार से जानते हैं।
आंदोलन किया था, फिर उसके बाद पुलिस प्रशासन ने हमें सचिवालय थाना में बंद किया, मुझे, रुपेश भाई को, गौतम जी को, और रात को लगभग ग्यारह बजे छोड़ा था उन लोगों ने। फिर कल जो भी घटनाक्रम हुआ, सब पूरे बिहार, पूरा हिंदुस्तान हौच पौच में था, जो लोग इच्छुक थे इस मामले से। तो पूरा जो हौच पौच में था, सबको बताना था कि वास्तविकता क्या है, आखिर क्या, कौन से ऐसी स्थिति परिस्थिति हो गई जिसके कारण से घटना घटित हुई, इसको हमें एक्सप्लेन करना था। तो आज बहुत बढ़िया सधा हुआ प्रेस कॉन्फ्रेंस किया हूँ गांधी मैदान में। लगभग 25 मीडिया कर्मियों से आज मैं बात किया मेरे साथियों। मैं था, रुपेश भाई थे, पी के वर्मा जी, सौरभ जी थे और राहुल पांडे थे। ये सब मिल करके प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और एक मित्र थे, नाम मिस कर रहा हूँ। तो ये सब मिल करके 25 से ज़्यादा मीडिया कर्मियों से मैंने बात किया और मजबूती से मैं अपनी बात को रखा हूं कि आखिर क्या कारण था, शिक्षा मंत्री ने कैसे हमें प्रताड़ित करके हमें आत्मदाह को मजबूर किया, हमें यह कदम उठाना पड़ा। तो जो हमने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपनी बात को रखा है, वो सभी चैनलों का लिंक मैं शेयर करूंगा। और जिस तरह से हम रुपेश भाई और यहाँ पर मेरे सारे गौतम भाई, सभी साथियों ने जो हमने लड़ाइयाँ लड़ी हैं, आपका काम यह है कि सारे जितने भी चैनल्स हैं उस चैनल को गांव-गांव, गली-गली, घर-घर में पहुंचा देना, ये आपकी जवाबदेही है, ये मेरी जवाबदेही नहीं है। ये बात आप तय कर लेना। इतना फैलाना है कि हर कोई को पता चल जाए कि आखिर stet 2019 का मुद्दा है क्या, बस, और ज्यादा कुछ नहीं बोलना है। तो फिर मैं बाकी बात कर लूंगा अंत में। रुपेश भाई अभी आएंगे आपसे और बात करेंगे, तो रुपेश भाई से पहले आप बात कर लीजिए। आइए बात करिए।
नमस्कार साथियों, आप लोग को तहे दिल से नमस्कार। जो आप लोगों ने इस मुश्किल घड़ी में, कल उस मुश्किल घड़ी में भी आप लोगों ने जो हिम्मत और साहस का परिचय दिया है, हम लोग तो अंदर थे, बाहर आप ही लोग का जो भी क्रियाकलाप हो रहा था, जो भी जो है कि सहयोग वहाँ पे आप, आप लोग कर रहे थे, या मीडिया बंधु भी जो सब लोग बाहर ही थे, और वो दोस्त लोग जो हम लोग जब तक बाहर नहीं आए तब तक वो दोस्त लोग उस ठंड में भी थाने के बाहर इंतज़ार करते रहे और अपने स्तर से सब लोग ने जहाँ जहाँ से जैसे जैसे हुआ वहाँ से वहाँ से वो लोगों ने मदद किया और दूसरे से करवाया भी। और और शिक्षा और वो थाना प्रभारी पे लगातार फ़ोन पे और कॉल आ रहे थे, छोड़ने का ये दबाव आ रहा था। तो ये जो है कि ये सब लोग का अथक परिश्रम ही था, सब लोग का अथक परिश्रम था। और बहुत खुशी होता है जब आप सच्चाई के साथ हो और उसके साथ निभाने वाले दोस्त भी आपके साथ हो, जो हर कदम कदम पर आपके साथ <clears throat> दिन पर कल पूरे दिन कल कदम कदम पे साथ थे। हमें कभी ऐसा नहीं लगा कि हम लोग अकेले हैं। थाने में हम लोग अंदर ज़रूर बंद थे, हाजत में बंद ज़रूर थे, लेकिन कभी ऐसा अकेला महसूस नहीं होने दिया। इसलिए आपको तहे दिल से सभी साथियों को धन्यवाद। और साथियों, हम लोग आज हम लोग जो गांधी मैदान मीडिया में जो हम लोग आज बात बोला था उसको वो क्लियरिफाई करने के लिए था कि कल क्यों हुआ। बहुत लोगों को कल बात समझ नहीं आया कि हम लोग आत्मदाह आत्मदाह करना तो गैर कानूनी ही है, लेकिन उसको बात को ये बताने के लिए कि आखिर ऐसी नौबत क्यों आई, आखिर
उससे ज़्यादा गैर कानूनी शिक्षा मंत्री जो बिज़नेस कर रहे हैं वो है।
जी तो अब ऐसी नौबत क्यों आई, इसलिए हम लोगों ने आज ये क्लियर करना चाहा था कि अपर मुख्य सचिव लगातार अपने बयानों पे ये मेरिट को अर्थहीन बता रहे हैं और हम लोग से मिलते हैं कहते कुछ और है, आगे कुछ और करते हैं, मीडिया में जाते हैं तो कुछ और बोलते हैं। शिक्षा मंत्री जी का वही रवैया है और जब शिक्षा मंत्री से मिलने जाते हैं तो जानते ही हैं कि पुलिस प्रशासन के द्वारा रोक दिया जाता है। तो हम लोग ने यही बात को प्रशासन और आम जनता के बीच रखना था और सभी मेरिटधारी अभ्यर्थियों के बीच भी रखना था कि हम लोग साथ जो अन्याय हो रहा है, कि हम लोग साथ जो अन्याय हो रहा है इसका जिम्मेवार कौन है। इसलिए हम लोग को ये कदम उठाना पड़ा। और अनिल भाई को भी हम तहे दिल से शुक्रिया करते हैं कि उन्होंने ऐसे जज्बे ऐसे जज्बे वाले लोगों का मेरिट में होना ही अपने आप में बताता है कि मेरिट कभी अर्थहीन हो ही नहीं सकता है। ये मेरिट कभी अर्थहीन हो ही नहीं सकता है। ऐसे हिम्मत और जज्बे को सलाम करते हैं हम। और और भी दोस्तों को, गौतम जी को भी, वो भी हम लोग के साथ ही थे अंदर, वो भी हिम्मत बढ़ा भी रहे थे हम लोग को और अपन अपन अपने आप को जो है कि भी बहुत कंट्रोल करके रखे हुए थे। और बाहर जो साथी थे, अर्जुन जी लोग भी थे, नीरज जी गए, आलोक श्रीवास्तव जी भी पहुँचे थे, ओम प्रकाश भाई भी, संजीव भाई भी थे, पी के वर्मा साहब थे, सब लोग सब लोग वहाँ पे था और सब लोग का जो है कि बहुत ही सराहनीय रहा है। और हम लोग आगे का हम कुछ बात बताएंगे कि आगे कैसे क्या करना है अभी तत्काल में, आगे का भी कुछ बात चर्चा करेंगे कि आगे की बस आज हम लोग आज हम लोग का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस उसको तो बताना ही है।
अभी केवल वही करिए ना कि आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसको वायरल किया जाए।
अब मित्र जो हम लोग इंटरेक्ट अभी कर रहे हैं सब लोग, ये सब लोग मित्र जाने पहचाने सब लोग से बात किया जा सकता है, कोई नया बात हम लोग नहीं कर रहे हैं कि
नहीं तो ये अपने अपने जो गांव घर अगल बगल है वो हम लोगों का जो आज का प्रेस कॉन्फ्रेंस है उस वीडियो को गांव गांव गली गली घर घर में पहुंचा देना है,
जी ये जो अनिल सर बता रहे हैं ऐसा हम लोग को करना है अपने इस आज की वीडियो को।
तब न पता चलेगा कि आखिर वास्तविकता क्या है, stet 2019 का मुद्दा क्या है, विज्ञापन का मुद्दा क्या है, शिक्षा मंत्री कैसे संविधान की अवहेलना कर रहे हैं।
जी जी जी। हम्म हम्म। ये बातें जो अभी अनिल सर ने बताया कि जो भी अभी तक का जो ये हम लोग के साथ जो हो रहा है अभी तक, जो शिक्षा मंत्री का व्यवहार या अपर मुख्य सचिव का व्यवहार या जो भी सचिवालय में बैठे हुए या जो भी पदाधिकारी, जो भी मंत्री, जो भी जो है अभी प्रक्रिया हुआ है, इस सबको बातों को बताना है कि कैसे सरकार ये कर रही है, सरकार कैसे जो है कि मीडिया गला घोटता है, सरकार कैसे सरकार एक उचित एक जो है कि जो सही लाभार्थी होता है, जो सही हकदार होता है, उसको उसके हक को छीन करके पैसे पर बेच दिए जाते हैं। इस बात को बता बताना है। अरे हम लोग शिक्षित हैं, हम लोग हम लोग शिक्षित हैं और आने वाले भविष्य को शिक्षा देने जा रहे हैं। इस बात का चर्चा हमको करना होगा सब जगह। हम लोग इस बात का चर्चा सभी गांव मोहल्ले में करना होगा कि देखिए कैसे अपने अधिकार के लिए लड़ा जाता है। यह भी बताना है कि अपने अधिकार के लिए लड़ना और छीनना कैसे पड़ता है। जब आपके अधिकार को मारा जाए तो उसके लिए किस हद तक जाना पड़ता है, इस बात को बताना पड़ेगा। अपने आसपास दोस्तों से शेयर करना पड़ेगा कि कैसे लड़ाई लड़ा जाता है और कैसे अपने अधिकार को छीना जाता है। ये शिक्षा मंत्री से अपने अधिकार को छीनना पड़ेगा। मेहनत करना मेरा काम था, मैंने मेहनत किया। मेरिट में आना मेरा धर्म था, मेरा कर्तव्य था, तो हमने वो किया। लेकिन जो शिक्षा मंत्री किए वो गलत था। और उसके बाद हम लोग को अपना कर्तव्य बनता है उस मेरिट को बचाए रखना, क्योंकि मेरिट सिर्फ हमारा नहीं है। एक शिक्षक एक शिक्षक जो बैकडोर से जाता है ना, एक शिक्षक नॉन मेरिट का जाएगा ना, सीधा से बात जानते हैं, एक शिक्षक, वो एक शिक्षक हजारों बच्चे का भविष्य खराब करता है, वो आजीवन हजारों बच्चों का भविष्य खराब करेगा। एक शिक्षक, सोचिए, एक क्लास में 400 बच्चे होते हैं, हाई स्कूल की मैं बात कर रहा हूँ, 4 से 500 बच्चे होते हैं, नाइन टेंथ हज़ारों हज़ार से ऊपर बच्चे हो जाते हैं। एक टीचर 30 साल तक पढ़ाएगा, 30 हज़ार बच्चे का तो भविष्य एक सब्जेक्ट में खराब कर ही देगा। एक मैथ का टीचर, एक साइंस का टीचर, एक सोशल साइंस का टीचर अगर गलत चला गया स्कूल में तो उससे आने वाला 30 साल तक आने वाले भविष्य, बिहार का जो भविष्य होगा, आने वाली पीढ़ी 30 साल तक उस नॉन मेरिट टीचर को झेलता रहेगा।
और उससे क्या क्या बनेगा? उससे असमर्थ बच्चे होंगे, उस वो असमर्थ बच्चे आगे जाके क्या करेंगे? बिहार को गर्त में रख देंगे। इसलिए एक शिक्षक को भविष्य निर्भर करता है। याद रखिएगा, शिक्षा का महत्व बहुत बड़ा होता है। हम लोग यहाँ बिहार की स्थिति ये हो गई कि शिक्षक का जो है कि तिरस्कार किया जाता है, और कुछ शिक्षक होते भी वैसे जिसको वो जो पैसे देकर जाते हैं ना, उनका इज्जत होना भी नहीं चाहिए। बाजी में वैसे शिक्षक होना भी नहीं चाहिए, उनका इज्जत तो होना भी नहीं चाहिए। हो कि उनका, उनके पास तो कोई टैलेंट है नहीं, वो मास्टर बन जाते हैं, सरनेम का स्पेलिंग नहीं आता है, तो उसका इज्जत क्या करे। लेकिन वाकई में जो, वाकई में जो टैलेंटेड टीचर होते हैं ना, उनका इज्जत आज भी होता है। इस बात को हम लोग भी देखते हैं, हम लोग भी स्कूल से पढ़ के आए हुए हैं। हम लोग ने भी जो अच्छे पढ़ाते थे उनको हम लोग बहुत इज्जत करते थे स्कूल में, और जो टाइम काटते थे उनका हम लोग, हम लोग भी इज्जत नहीं करते। तो हम लोग को क्या करना है, हम लोग को आपस में आ, आस पास में बात को बताना है। और आने वाले समय में बजट सत्र चालू, चालू होने वाला है पच्चीस तारीख से, उससे पहले ही हम लोग को फुल प्रूफ के साथ प्लान बना करके अपनी आवाज़ को बुलंदी से फिर से उठाना होगा। आवाज़ को मन नहीं देख, देखिए शिक्षा मंत्री क्या कहते थे बीच में, वो क्या कहते थे शिक्षा मंत्री बीच में कि वो मेरिट वाले बच्चे सोए उनको सोने दीजिए, उनको मत जगाइए, उनको सोने दीजिए, क्योंकि वो जग जाएंगे ना तो वो शिक्षा मंत्री का पोल खोल देंगे। अगर वो बच्चा जग गया ना तो शिक्षा मंत्री का पोल खोल देते हैं, इसीलिए वो चाहते हैं कि बच्चा ना बोले। लेकिन हम लोग उनको चैन से रहने नहीं देंगे। हम लोग कसम खा लिए हैं कि अगर हम लोग भी चैन से नहीं सोएंगे तो उनको भी चैन से नहीं रहने देंगे।
एगो मैसेज
ये बात जो है कि समझ लीजिए कि हम लोग शिक्षा मंत्री को चैन से मलाई तो नहीं है खाने देंगे, और हम लोग सोएंगे अगर हम लोग, हम लोग जो है कि अगर हम लोग रात में सोते हैं ना तो यही सोचते हैं कि भविष्य कहाँ होगा, कहाँ जा रहे हैं हम लोग, क्या करने चले थे, हम लोग क्या किया और अब क्या कर रहे हैं।
चार लोग हाँ? चार लोग
कल हम जब हाजत में थे तो दो चार बात जरूर सोच रहे थे कि हम लोग को नौकरी के लिए आए थे, हम लोग ने मेहनत कर परीक्षा करके मेरिट, परीक्षा दे करके मेरिट में आए थे, और आज हम लोग हाजत में बंद है। हाजत में हमें टाइम मिला सोचने का, तो हमें यही बात दिमाग में आ रहा था कि देखिए कहाँ जाना था और कहाँ चले आए, कहाँ जाना था और कहाँ चले आए। हाजत में बंद थे तो यही सोच रहे थे कि कहाँ हम स्कूल में जाते, कहाँ मेरिट में आए हुए अभ्यर्थी हैं, स्कूल में जाकर पढ़ाते, बिहार का भविष्य बनाते। आज हम लोग यहाँ कटघरे में बंद है, अंदर हाजत में बंद है, उसी में पैखाना पेशाब करना है, बाहर भी नहीं निकलने देता है। इतनी गंदे गंदा जो है कि महकता है कि हम लोग दो तीन घंटे लगा कि वोमिटिंग टाइप का हो रहा था। ये इसलिए कहते हैं कि अपने अधिकार के लिए बहुत कुछ सहना पड़ता है, जो हम लोग ने सह, हम लोग सहे हैं और आगे भी सहेंगे। ये नहीं है कि ये ये आखिरी है, इसके आगे भी लड़ाई जारी रहेगी और तब तक जारी रहेगी जब तक एक एक मेरिटधारी छात्रों को, वो अंतिम मेरिटधारी छात्र तीस हज़ार छः सौ पचहत्तर में वो पचहत्तरवा, तीस हज़ार छः सौ पचहत्तरवा अभ्यर्थी जो होगा उसको नहीं जब मिल जाता है अधिकार, तब तक हम लोग लड़ेंगे। ऐसा नहीं है कि हम लोग आपस में, हम लोग का होगा वो छोड़ देंगे, नहीं, तीस हज़ार छः सौ पचहत्तर अभ्यर्थी है तो हैं, उनकी नौकरी पक्की होगी तभी हम लोग चैन से बैठेंगे। इसके अलावा कोई दूसरा उपाय नहीं है। हम लोग सबके लिए लड़ेंगे और जब तक पूरी होने जाती नियुक्ति तीस हज़ार छः सौ पचहत्तर की, तब तक नहीं बैठने वाले हैं। इस बात को स्पष्ट हम लोग का उद्देश्य भी है और लक्ष्य ही एकमात्र लक्ष्य है, यही पूरे मेरिटधारी छात्रों की नियुक्ति हो या नियोजन हो, लेकिन उनको हो। उसके बाद अपना सरकार को जो करना है करता रहे, सरकार पे छोड़ देते हैं, उसका उसका माथा पेची टेंशन हम क्यों ले, अपना सरकार समझे। लेकिन तीस हज़ार छः सौ पचहत्तर मेरिट में है तो वो हैं, उनके लिए लड़ाई लड़ेंगे। ठीक है साथियों, अनिल सर, अ, अनिल सर जो भी बात बोले हैं उनको भी गौर करना है और फिर अनिल सर आकर के कुछ बात बोलेंगे, संबोधन करेंगे।
हम्म, बस एक दो मिनट, वही बात है केवल।
Thank you.
मेरा, मेरे साथियों, मेरा बस बिंदु की बात यह है, सारा बात तो कह ही दिया हूँ। जितना भी इंटरव्यू आज मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किए हैं, अगर मेरे साथी हो, मेरे दोस्त हो, मेरे भाई हो, तो इस सारे प्रेस कॉन्फ्रेंस जो 2500 मीडिया कर्मियों का है, उसको गांव-गांव, गली-गली, घर-घर, राज्य और देश में सब जगह फैला देना है कि कैसे शिक्षा मंत्री श्री विजय कुमार चौधरी संविधान की अवहेलना कर रहे हैं, कैसे शिक्षा मंत्री श्री विजय कुमार चौधरी विज्ञापन की अवहेलना कर रहे हैं, कैसे बिहार की सरकार सरकारी विज्ञापन के चयन की प्रक्रिया को परीक्षा परिणाम के बाद परिवर्तित करने की सिफारिश कर रही है। स्टेट 2019 हमको घर घर में ये बात पहुंचाना है। यही मेरा आज लाइव आने का कारण था। तो हाथ जोड़ करके विनती है कि आप ये काम करिएगा और यही, यही आपकी, आपका योगदान होगा, यही आपका योगदान। और कुछ विशेष नहीं है। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। जय हिंद, जय भीम, जय संविधान, जय मेरिट।
सभी मेरिट अभ्यर्थी एकजुट होकर आंदोलन में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लीजिए और मेरिट की बहाली तय करने में अपना महत्वपूर्ण योगदान देने की कृपा करें। आज के लिए इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद।